दिल्ली G20 शिखर समेलन की मेजवानी के लिए तयार है। दो दिनों तक राष्टिरीय राजधानी के अंतर राष्टिरीय परदर्शनी और समेलन केंदर में आई जूत होने वाले समेलन में। शामिल होने के लिए अमेरिका के राष्टपती जू बाइडन, ब्रेटेन के परधान मंत्रे रेशी चुनत, कनाडा के पीम जेस्टिन टुडो, जपान के पीम फोमियोश किशिदा, आस्ट्रोलिय के पीम एंतोनी अल्बनीज, फ्रांस के राष्टपती इमान्वल मांकरो भा पहले, मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को, जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्य के रूप में, अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ, पीम नरेंदर मोदी की नेताओं के साथ 15 से अधिक बैठे के होनी की उमीद है, अमरीकी राष्टपती जो बैडन से मुलाकात कर चुके हैं, इस दोरान परधान मंत्री का रियालर नहीं कहा है, दोनों नेताओं की वारता में बयापक मुद्देश शामिल रहे, इस से भारत और अमेरिका के बीच संबंद और मजबूत होंगे, भारत और अमेरिका के बीच दोस्ती वैस्षिक भलाई को आगे बढ़ाने में बड़ी भूमी का निभाती रही गी, कुछ देर पहले, मौरोकों में आये भूकम से प्रभावित लोगों के प्रती, मैं अपने हार्दिक समवेदना प्रगट करना चाहता हूँ, हम प्रार्खना करते हैं कि सभी इंजड लोग श्रीग्रस स्वस्त हो, इस कठीन समय में पूरा विश्व समुदाय मौरोकों के साथ है, और हम उन्हें हर संभव सहायता पहुचाने के लिए तयार हैं। आज G20 सम्मिट के परमुख आयोजिन की शुरुआत परगती मैदान के भारत में हो रही हैं। 9 और 10 सितंबर को बैशिक समस्याओं पर मन्थन होना है। आज G20 के प्रसिडेन के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस Global Trust Devisit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले। यह हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय है। और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है। बैश्विक अर्थिववस्ता में उठल पुथल हो, नौर्थ और साउथ का डिवाइड हो, इस्ट और वेस्ट की दुरी हो, फूर्ड, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मैनेजमेंट हो, टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो, हेल्थ, एनरजी और बोर्टर सिकुरिटी हो, आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा हलांकि अब तक ये बिल्कुल एस्परस्ट नहीं हो पाया है कि नेताओं की घोशना पत्र में युक्रेण संकट का जिक्र होगा या नहीं इक वीडियो में इतना ही आप हमारे चैनल हैं